सो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं English Grammar की वो Top 10 Mistakes जो अक्सर कहीं ना कहीं आप लोगों से हो ही जाती हैं बच्चों। ये वो English Grammar की वो Mistakes हैं जो बहुत सारे स्टूडेंट्स कॉमनली करते आ रहे हैं। कहीं ना कहीं आपसे भी ये Mistakes हुई होंगी। इन Mistakes को आज से ही करना बंद कर दीजिएगा, क्योंकि ये Mistakes बहुत ज़्यादा आपके मार्क्स खा रही हैं। सो बच्चों, क्या है वो Mistakes, चलिए बच्चों बात करते हैं उन पर। शुरू करते हैं वीडियो को अपनी। बच्चों सबसे पहले बच्चों यहाँ पर प्रेजेंट एंड पास्ट टेंस को लेकर के, यानी कि बहुत सारे बच्चे इसी बात में कंफ्यूज रहते हैं कि कहाँ मुझे प्रेजेंट बनाना है, सेंटेंस को कहाँ पास्ट बनाना है। तो बच्चों प्रेजेंट के सिंपल फंक्शन जो आप समझते हैं, ध्यान रखिएगा। पहला जो सिंपल फंक्शन है वो यह है कि प्रेजेंट का सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि इसको बोलते हैं बच्चों प्रेजेंट सिंपल या फिर प्रेजेंट इंडेफिनेट भी। यहाँ सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर होगा, यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट से मतलब बच्चों अगर आप यहाँ पे ही, she, it या दुनिया कोई भी एक नाम लिख रहे हैं तो आप लोगों को वर्ब में यहाँ पर एस या ई एस लगाना होता है फर्स्ट फॉर्म में। अगर यहाँ पे सब्जेक्ट आप लिख रहे हैं प्लूरल, जैसे कि आपने लिखा आई, वी, यू या दे, तब आप लोगों को यहाँ पे लगानी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पर यही फंक्शन अप्लाई हुआ है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ पे लगी हुई है। सेकंड जो फंक्शन है हमारा वो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। इसी को बच्चों प्रेजेंट प्रोग्रेसिव भी बोल देते हैं। यहाँ पर हम लोग सब्जेक्ट के according is, am, are plus I N G का यूज करते हैं। अगला जो है हमारा प्रेजेंट परफेक्ट है, जहाँ पर हम लोग has, have plus third form का प्रयोग करते हैं। फिर अगला है हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, जहाँ पर has, have plus been plus I N G का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि जब भी सेंटेंस कंटिन्यूअस रहेगा तो I N G तो आपको लगानी ही लगानी है। ध्यान रखें बच्चों, किसी भी टेंस के ये अपने चार पार्ट हुआ करते हैं, इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। ध्यान रखिए बच्चों, सिंपल सी बात बता दूं मैं आपको, यहाँ पर आपके पास जो है बच्चों 6 कंटिन्यूअस फंक्शन है। इसमें कंटिन्यूअस की जब भी हम लोग बात करें तो आप समझ जाएं कि वर्ब के फर्स्ट में I N G लग रही है, और 3 परफेक्ट फंक्शन है इसके अंदर। जब भी हम लोग परफेक्ट की बात करेंगे तो समझिएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म आपकी आनी है। ओके दोस्तों, चलिए चलते हैं दोस्तों इसी तरह से रूल नंबर 2 पर, your and your. सो दोस्तों ये क्या फंक्शन बोल रहा है आपका, ध्यान दीजिएगा। ये जो आप देख रहे हैं योर, ये आपका एक पजेसिव केस है। पजेसिव में भी आपका ये एडजेक्टिव केस है, जिसके बाद में नाउन का आना अति आवश्यक है। योर के बाद में नाउन का आना अति आवश्यक है, जैसे कि your brother, your father, your mother, your uncle, कुछ भी बच्चों आप लोगों ने अक्सर इसको हमेशा जब भी लगाया होगा तो नाउन के साथ ही लगाया होगा, सिंगल आप इसका यूज कर ही नहीं सकते हैं दोस्तों। अगले की बात करूं बच्चों यहाँ पे, तो ये you are है, ये इसका एब्रीवेशन फॉर्म है, you are का ये एब्रीवेशन है। हम लोग जब शॉर्ट फॉर्म में इसको लिखते हैं तो बच्चों ये बनता है आपका you are, your. जैसे कि बच्चों आप लिख रहे हैं I am को आई, M, apostrophe लगा के लगाएँगे। आपने लिखा you are को, जैसे कि मैंने लिखा हुआ ये ऊपर है, यस, तो ये आपका एक abbreviation short form you are की बनती है। तो दोनों की कंफ्यूजन से बचें, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है बच्चों ये आपके लिए। अगला वर्ड है बच्चों सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का सही ऑर्डर। बच्चों ध्यान रखिएगा, सेंटेंस में पहले नंबर पर आपका सब्जेक्ट आएगा, दूसरे नंबर पर आपका वर्ब आएगा, तीसरे नंबर पर आपका ऑब्जेक्ट आएगा। सेंटेंस के अंदर वर्ब का आना बहुत ज़रूरी है, बिना वर्ब के दुनिया का कोई भी सेंटेंस आपका नहीं बनेगा, ध्यान रखिए। That is subject verb object word order. In English unlike many other languages the subject is always necessary. यानी कि इंग्लिश में भी और लैंग्वेजेस की तरह सब्जेक्ट हमेशा इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, सब्जेक्ट का आना बहुत ज़रूरी है। किसी भी सेंटेंस में बच्चों सब्जेक्ट के बाद ही आपका वर्ब आएगा और वर्ब के बाद वाले पार्ट को आप इनडायरेक्टली ऑब्जेक्ट बुलाना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों ये आपका कहलाता है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का सही ऑर्डर। और बच्चों ध्यान देखिएगा, मैंने आपको बताया है कि बिना वर्ब के दुनिया कोई भी सेंटेंस नहीं बना करता है। जैसे कि मैंने कहा रामा राणा प्लेज क्रिकेट। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ जो आप देख रहे हैं ये आपका सब्जेक्ट हुआ, ये आपका वर्ब हुआ और ये आपका ऑब्जेक्ट हुआ। ये एक सही फॉर्मेशन है सेंटेंस को तैयार करने की, तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी याद रखिएगा। अगले पॉइंट की बात करें गाइस तो वह है आपका प्रोनाउन का मिसप्लेसमेंट। बच्चों मिसप्लेसमेंट मतलब प्रोनाउन का सही तरह से प्रयोग ना कर पाना। ध्यान दीजिएगा, जब भी आप एक सेंटेंस में एक दो से अधिक प्रोनाउन इस्तेमाल कर रहे हैं, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक प्रोनाउन को यूज कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा बच्चों उनका सीक्वेंस रहने वाला आपका वन टू थ्री या फिर टू थ्री वन। बच्चों वन टू थ्री मतलब वन टू थ्री का इस्तेमाल करते हैं हम लोग बैड डीड के लिए, यानी कि जब बुरे काम के लिए बात करेंगे तो वन टू थ्री, और जब अच्छे काम की बात करेंगे तो यह रखेंगे आप लोग two three one, good deed. और बच्चों ध्यान रखिएगा कैसे आ जाएगा आपको ये रूल। देखिए काउंटिंग का सही सीक्वेंस है आपका वन टू थ्री, लेकिन सही होने के बावजूद भी ये रॉन्ग फॉर्मेशन के लिए लगेगा और एक गलत होने के बावजूद भी सही फॉर्मेशन के लिए लगेगा। अगर आपको ये तो तब होगा बच्चों जब आपको थ्री प्रोनाउन एक साथ लगाने हो। बच्चों यहाँ पे वन टू थ्री से मतलब मेरा first person, second person, third person से है। आपको पता है बच्चों फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन के अंदर हम लोग आई और वी का ही यूज़ करते हैं। सेकंड पर्सन प्रोनाउन के अंदर हम लोग यू का यूज़ करते हैं। थर्ड पर्सन प्रोनाउन के अंदर हम लोग ही, she, it और दे इनका प्रयोग करते हैं। तो बच्चों जब हमें दो प्रोनाउन लगाने हों तो सीक्वेंस यहीं से चेंज करेंगे आप लोग, वन टू या फिर टू थ्री या फिर वन थ्री। सेम फॉर्मेशन यहाँ पे भी रहेगी, टू थ्री या फिर थ्री वन या फिर टू वन। ओके, जैसे कि मैं एक सेंटेंस आपको समझाना चाहूँगा। यहाँ पर मैंने कहा you and I have committed mistake, बच्चों कमिटेड क्राइम। अब जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्राइम की बात हो रही है तो यानी कि कोई गलत काम हो रहा है, गलत काम हो रहा है तो बच्चों प्रोनाउन का जो सीक्वेंस रहेगा वन टू थ्री का रहेगा। अब मैं यहाँ बात करूँ तो ये आपका सेकंड पर्सन है, ये आपका फर्स्ट पर्सन है, तो ये आपका टू वन हो गया है, सीक्वेंस हो गया आपका टू वन वाला, तो यानी कि सेंटेंस आपका रॉन्ग हो गया है। सेंटेंस रॉन्ग को सही करने के लिए क्या करेंगे आप, इस सीक्वेंस को चेंज करेंगे, आई यू की जगह आएगा, यू आई की जगह आएगा, I and you have committed crime. Okay दोस्तों, तो यहाँ सेंटेंस आपका होगा इस तरह से कुछ ठीक। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट फॉर्मेशन की तरफ, जो है आपका सिंस और फोर। सिंस और फोर को आपने अक्सर कई बार इस्तेमाल किया होगा परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस में, जब आप लोगों कभी दसवीं बारहवीं में रहे होंगे तब आपने अक्सर इनको इस्तेमाल किया होगा। हालांकि इसका कंपटीशन लेवल पर भी बहुत अच्छे से यूज है। आप जब टाइम एंड टेंस की बात करते हैं, जब आप लोग सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की बात करते हैं, जब आप लोग वर्ब चैप्टर की बात करते हैं, तो यहाँ से इसकी एरर बहुत ज़्यादा आती है। Cloze test, common error, sentence improvement, fill in the blanks, इन चार चैप्टर की जान है आपका सिंस या फोर। कहाँ कहाँ कैसे यूज होता है जरा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं बात करूँ सिंस की, तो सिंस की जब हम लोग बात करते हैं तो समझो ये बात हो रही है यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम की, पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है। और जब हम लोग बात करते हैं फोर की, तो बच्चों ये बात हो रही है आपकी पीरियड ऑफ टाइम की, period of time, point of time, period of time, यानी कि निश्चित समय और अनिश्चित समय। पॉइंट ऑफ टाइम के अंदर आपका, लाइक आपने कहा मंडे, तो सिंस मंडे, आपने कहा टू ओ क्लॉक, यानी कि टू ओ क्लॉक से, आपने कहा सिंस नाइनटीन नाइन्टी, तो ये आपका नाइनटीन नाइन्टी से मतलब कोई भी समय, सिंस मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, कुछ भी, सिंस जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, कुछ भी। जब बात करें पीरियड ऑफ टाइम की, तो बच्चों जैसे कि आपने कहा for two hours, for two hours, for two months, for three years, ये सभी आपके पीरियड ऑफ टाइम के अंदर आते हैं। खूब अच्छे ध्यान रखिएगा, जब भी सेंटेंस में आपको सिंस या फोर प्लस टाइम दिखाई दे तो आप समझ जाइएगा बच्चों, हेल्पिंग वर्ब के तौर पर आपका हैज बीन, हैव बीन और हैड बीन में से कोई एक, साथ में आपका वर्ब के फर्स्ट में I N G भी रहने वाला है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना होगा। अगला देखिए बच्चों, यहाँ पे सेंटेंस नंबर सिक्स में देखिएगा, अक्सर ये मिस्टेक बच्चे कर देते हैं, इसको बोलते हैं बच्चों रन ऑन सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस चल रहा है आपका रनिंग में, I am a woman and I am a good mother and I am an office worker. तो बार बार आप लोग यहाँ पर एंड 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 का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जो सही फॉर्मेशन होगा, I am a woman full stop, I am a good mother and an office worker. Yes दोस्तों, तो इसे बोलते हैं रन ऑन सेंटेंस। और इस तरह के मिस्टेक्स बच्चे अक्सर कर देते हैं एग्जाम्स के दौरान।
आप लोग इन मिस्टेक से बच कर रहिएगा और इनको शानदार तरीके से ना रखेगा। चलिए बच्चों चलते हैं अगले रूल की तरफ। क्या कह रहा है यहाँ पर, यूज ऑफ हैविंग। हैविंग को जब हम लोग बच्चों बीच में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, बीच में इस्तेमाल करने पर इसका मीनिंग होता है होना या हो रहा है, होना या फिर हो रहा है। अब तो बच्चों यहाँ पर अगर बात करें हम लोग, और यहाँ पर having as a, as a main verb आपका इस्तेमाल हो रहा है, not helping verb. As a main verb इस्तेमाल हो रहा है। मेन वर्ब मतलब बच्चों फर्स्ट फॉर्म आपकी होती है have, second form had, third form भी हैड, और बच्चों इसकी फोर्थ फॉर्म यानी कि आईएनजी फॉर्म होती है हैविंग। तो एज ए मेन वर्ब आपका इस्तेमाल हो रहा है। अब आप कहें यहाँ पे कि I am having 4 brothers and 3 sister, तो इसका फॉर्मेशन हो जाएगा रॉन्ग, यानी कि मीनिंग चेंज हो जाएगा। इसका इस्तेमाल करेंगे तब जब आप सेंटेंस इस तरह बना रहे हो, I am having a headache, यानी कि मुझे सिर दर्द हो रहा है। I am having a headache, यहाँ पर हैविंग का मतलब होने से है। I am having a headache का मतलब होगा मुझे सिर दर्द हो रहा है। I am having a backache मतलब मुझे पीठ दर्द हो रहा है। लेकिन अगर आप कहें कि I am having 4 brothers and 3 sisters, मुझे 4 भाई और 3 बहन भाई बहनें हो रही हैं, तो ये आपका हो जाएगा रॉन्ग। मेरे 4 भाई और 3 बहनें हैं, तब सेंटेंस होगा हमारा करेक्ट। तो गाइस ये फॉर्मेशन पूरी तरह से रॉन्ग है। एसएससी में इसके ऊपर सेंटेंस भी आ चुका है। सेंटेंस था Madhuri Dixit is having a large fans following. Sentence का सही बनेगा Madhuri Dixit has large fan following. Yes, तो बच कर रहिएगा, खूब इंपॉर्टेंट है। देयर, देयर, दे आर. बच्चों ये जो आप देख रहे हैं देयर, ये आपका एक इंट्रोडक्टिव सब्जेक्ट है। इंट्रोडक्टिव सब्जेक्ट मतलब जब सेंटेंस में आपका कोई सब्जेक्ट ना हो तब आप लोग इसकी एंट्री करा देते हैं। यस, जब सेंटेंस में सब्जेक्ट ना हो यानी सब्जेक्ट लेस हो तब हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। आपने बचपन में इस्तेमाल भी किया होगा। There are 20 teachers in my school, there are 500 students in my school. इस तरह के शब्दों को बोल करके, सेंटेंसेस को बोल करके आपने इसका इस्तेमाल किया होगा। देयर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं as a introductory subject. Yes, एक खास बात और बच्चों, देयर वाले सेंटेंस का फॉर्मेशन आप लोग एक्सचेंज कर सकते हैं। लाइक मैंने कहा देयर इज अ बॉय, आपने ये कहा, इसको ऐसे बना सकते हैं a boy is there. Yes, चलो जी, तो बच्चों ध्यान रखिएगा यहाँ पे ये फॉर्मेशन हुआ। अगला जो वर्ड है देयर, ये आपका एक पजेसिव वर्ड है और पजेसिव में भी आपका है ये adjective. Their to refers to how all something showing that something belongs to that person. बच्चों पजेसिव का मतलब ही होता है संबंध या अधिकार जताना किसी चीज़ पर। किसी चीज़ पर जब आप लोग अपना मालिकाना हक जता रहे हों, संबंध जता रहे हों, अधिकार जता रहे हों, तब हम लोग इस्तेमाल करते हैं पजेसिव केस का। पजेसिव केस के अंदर आपके my, our, your, their, his, her, ये सभी आया करते हैं। इनके बाद नाउन का आना बेहद जरूरी है। अगर आप इनके बाद में नाउन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो सेंटेंस आपका सही माना ही नहीं जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर दूँ देयर इज, तो ये रॉन्ग हो जाएगा बच्चों। Their father, their mother, their children, इस तरह के कुछ भी शब्दों का इस्तेमाल आपको करना होगा, तब ये फॉर्मेशन सही माना जाएगा। अगला है बच्चों दे आर, तो बच्चों मैं आपको बता दूं दे आर जो है आपका शॉर्ट फॉर्म है दे आर का। ओके, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था ये यू आर और योर में। अगला देखिए बच्चों ध्यान से, confusing similar spellings and words. ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो आपको कंफ्यूज करते रहते हैं अक्सर, जैसे कि टू, टू एंड टू। बच्चों इस टू का मतलब होता है टू, ये टू आपका एडवर्ब है, नेगेटिव फॉर्मेशन के लिए लगता है। इस टू का मतलब कई बार भी भी होता है, लेकिन बच्चों नेगेटिव बात को बताने के लिए हम लोग टू का इस्तेमाल करते हैं। ये टू आपका एक प्रपोजिशन है, इस प्रपोजिशन का हिंदी मीनिंग होता है बच्चों को, तो तीनों से आप बच के रहिएगा खूब अच्छे से। अगला वर्ड है हेयर और हियर. बच्चों हेयर आपका एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है यहाँ, और हियर आपका एक वर्ब है जिसका मतलब होता है सुनना। यस, ये आपका एक वर्ब है। अगला है योर एंड यू आर, हालांकि इसके बारे में मैं चर्चा कर चुका हूँ। योर आपका एक पजेसिव एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव, और बच्चों आपका यू आर है ये शॉर्ट फॉर्म यू आर की। ओके, अगला है वेदर और वेदर, ये वेदर आपका मौसम वाला है, सीजन वाला, मौसम वाला, और ये वेदर आपका डाउटफुल कंडीशन के लिए लगा करता है सेंटेंस के अंदर। चलिए बच्चों देखते हैं, लास्ट है आपका ये इट्स और इट्स। इट्स जो है बच्चों आपका ये एक एब्रीविएशन या शॉर्ट फॉर्म है इट इज की, और ये इट्स आपका पोजिशन है। यस, इसका मतलब होता है इसका। The spider spun its web, spider ने बुना अपना जाल। तो यहाँ पे बच्चों अपना किसमें लग रहा है, अपना जाल। It's a very beautiful web, और बहुत सुंदर वेब है इसका। यहाँ पर ये इट्स का मतलब है इट इज। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। और क्या इस तरह की वीडियोस आप लोग और चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे इसी तरह की और वीडियोस में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.